पिंदारन में अग्यात लोगों के द्वारा बेजुबान मवेशियों के लिए रखे पुआल के धेर में लगाई गया जहां पुआल का धेर जलकर हुआ राक जन्पद बांदा के विकास खंड बबेरु अंतरगत ग्राम पंचायत पिंदारन गाव का है वही ग्रामीन महिला रंजी देवी का कहना है कि मैं देर रात पेशाप करने के लिए निकली जगी तभी चटचट की आवाज सुनाई ती जिसके पश्चात मैंने अपने बेटे को बताया इसके बाद बेटे ने ग्राम प्रधान को सूचित किया वही ग्राम प्रधान मैयादीन का कहना है कि मेरी गाव में किसी से कोई रंजश नहीं थी फिर भी किसी अग्यात ने बेजबान मवेशियों के लिए एक त्रिक पुआल के धेर पर आग लगाई जिससे भारी भरकम नुकसान हुआ है मौके पर पहुँचकर देखने के बाद ग्राम प्रधान ने डायल 112 वह फायर ब्रिगेट को सूचित किया मौके पर डायल 112 पहुची वह रास्ता ठीक ना होने के चलते फायर ब्रिगेट की गाड़ी घटनास्थल तक नहीं पहुँच सकी वही ग्रामीनों के द्वारा पास रखी ज्वलन शील चीजों को हटाया गया वो ही सच्छव सत्याइंद्र सिंग ने घटनास्थल पर पहुंच कर देखा वा बताया कि बेजुबान मवेशियों के लिए रखे पुआल पर किसी ने आग लगाई है जहां लगभग 500 ट्राली से अधिक पुआल एकत्रित था जिसका नुकसान हुआ है आखिर अब कैसे कर पाएंगे एकत्रित इतना पौल क्या खिलाएंगे बेजुबान मवेशियों को कैसे जीवित्रे पाएंगे बेजुबान मवेशियों को कैसे घटना हुई है आपके ग्राम पंचायत पर यह कैसे हुई है किस प्रकार आपको जा आपने किसी प्रसासने लोगों को या किसी को दी एक से बारा नमर को अच्छा अगनी समर्दाल को दिया दोनों लोग यहां मौके पर आए थे कैसे करें जब हम से किसी से लड़ाई दंगा नहीं हुई पुलिस प्रसासन के दवारा किस प्रकार का स्वासन आपको दिया गया है इसमां पुलिस के द्वारा हम लोग ने कहा कि अगर पता लगाएंगे पता लग जया अगर तो फिर हम उसकी नाम जब रिपोर्ट करेंगे आ आपको नाम मेरा नाम मैयदीन मरमा तो आपको आपको कैसे जानकारी हुई है कि आग लगी है जो अच्छा तो किते लोग थे जब आप आप निकली है जो है कि आपको किसने जानकारी दिया कि आग लग गई है अच्छा इसके बाद आप किना को बताया कि आग लग गए है अच्छा फिर इसके बाद आप ने किसी को जानकारी देंगे परद्धान के नमबर उबना रहा आप परद्धान कोन से गाउं में आग लगी है पिंदारन क्या नाम है आपको रंची